Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे री रजिस्ट्रेशन करने के बारे में। जैसा कि आप सभी स्टूडेंट को पता है कि इग्नू ने जुलाई 2021 सेशन के लिए री रजिस्ट्रेशन करने की फैसिलिटी स्टार्ट कर दी है। लास्ट डेट 15 जून तक रखा गया। हालांकि ये फर्दर भी एक्सटेंड होगा, लेकिन अभी के लिए 15 जून लास्ट डेट रखा गया है। इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि री रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है और री रजिस्ट्रेशन करने के दौरान कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा, सभी इन्फॉर्मेशन आप लोग को डिटेल में मिल जाएगी। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और री रजिस्ट्रेशन करने के दौरान किसी भी तरह का डाउट अगर आप लोग फेस करते हो तो आप लोग मुझे कभी भी कॉल करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए कैसे कॉल करना है, ऊपर कार्ड में दिया वीडियो का लिंक चेक करें, उससे आपको समझ में आ जाएगा। री रजिस्ट्रेशन करने से पहले आप लोग को ये जान लेना होगा कि आप जुलाई 2021 सेशन में री रजिस्ट्रेशन करने के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो। उसके लिए मैंने एक सेपरेट सा वीडियो बनाया हुआ है जिसमें मैंने डिटेल में बताया है कि कौन-कौन से ईयर के स्टूडेंट जुलाई 2021 सेशन में री रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और किसको किसको री रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है। आप लोग ये वीडियो देख लीजिएगा तो आप लोग का ये डाउट क्लियर हो जाएगा। ऊपर कार्ड में मैंने वीडियो का लिंक दे दिया है। अब आपको पता चल गया कि आप री रजिस्ट्रेशन करने के लिए एलिजिबल हो, तो उसके बाद आपको इस पोर्टल पे आना होगा जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसी पोर्टल से आपको री रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है और ये पोर्टल इंडियन और इंटरनेशनल स्टूडेंट दोनों के लिए बना हुआ है। चाहे आप इंडियन स्टूडेंट हो या इंटरनेशनल स्टूडेंट हो, आपको री रजिस्ट्रेशन इसी पोर्टल से करना होगा। ठीक है, अब जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है उसको पढ़ लेते हैं ध्यान से। सबसे पहले जितने भी स्टूडेंट फर्स्ट टाइम री रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उनको समर्थ पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। ठीक है, उसके लिए न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे। अगर आपने ऑलरेडी समर्थ पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो आपको यहाँ पे इनरोलमेंट और पासवर्ड से डायरेक्ट लॉगिन हो जाना होगा। ठीक है, न्यू रजिस्ट्रेशन करने के टाइम पे आप वही मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस दोगे जो वैलिड होगा, क्योंकि उसी पे ओटीपी आने वाला है और उसी पे कंफर्मेशन आएगा री रजिस्ट्रेशन का, और बाकी जितने अपडेट होंगे वो उसी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे आएंगे। तो वही ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देना जो अभी वैलिड कंडीशन में हो, जो आपके पास हो। ठीक है, अगर मान लो आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर लिया है लेकिन फिर भी बहुत से स्टूडेंट पासवर्ड भूल जाते हैं और पासवर्ड भूलने के बाद से जब रीसेट करते हैं तो उन्होंने ऐसा मोबाइल नंबर रख दिया होता है जो कि अभी वैलिड कंडीशन में नहीं होता है, या फिर भी अगर ओटीपी उनके पास नहीं आता है तब फिर उनको अपने रीजनल सेंटर को विजिट करना होगा और वहां से फिर रीसेट करवाना होगा। ठीक है, नॉर्मली अगर आप मोबाइल नंबर आपके पास है, वो वैलिड कंडीशन में है, तो रीसेट पासवर्ड के ऊपर क्लिक करोगे, उसके बाद से यहाँ पे डिटेल डालोगे तो आपके मोबाइल पे ओटीपी चला जाएगा, उसके बाद से आप कर सकते हो। लेकिन फिर भी अगर ओटीपी ना जाए तो फिर आपको रीजनल सेंटर विजिट करना होगा और उसके बाद से अपना पासवर्ड को रीसेट करवाना होगा। और ये हाल फिलहाल में काफी स्टूडेंट के साथ ऐसा हो रहा है। ठीक है, तो ये चीज जान लो आप लोग। सेकंड नंबर पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, और री रजिस्ट्रेशन करने के दौरान सबसे ज्यादा आप लोग को इसी चीज का ध्यान रखना पड़ता है, सब्जेक्ट सही से सिलेक्ट करना होता है। बहुत से स्टूडेंट जल्दबाजी में री रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं और जब री रजिस्ट्रेशन का पोर्टल पे सब्जेक्ट सिलेक्ट करने का ऑप्शन आता है वहीं पे रैंडमली जो मन में आया वो सब्जेक्ट सिलेक्ट कर देते हैं, लेकिन बाद में उनको प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है सब्जेक्ट चेंज करवाने में। और जितने भी न्यू स्टूडेंट हैं, जो B S G, B Com G, B S C G के स्टूडेंट हैं या फिर जो न्यू सिलेबस के ऑनर्स डिग्री के स्टूडेंट हैं, उनको तो और ज्यादा दिक्कत होगा क्योंकि सीबीसीएस सिस्टम में सब्जेक्ट चेंज अलाउ नहीं किया जाता। एक बार तो आपने जो सब्जेक्ट सिलेक्ट कर लिया वही सब्जेक्ट आपका रहेगा। तो आप लोग को सब्जेक्ट ध्यान से सिलेक्ट करना है, पहले अपना प्रोग्राम गाइड में देख लो कि कौन कौन सा सब्जेक्ट अवेलेबल है, उसके बाद से सिलेक्ट करो, जल्दबाजी में सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद से जो इंस्ट्रक्शन है वो नॉर्मल नॉर्मल इंस्ट्रक्शन है, फिर भी जो इंपॉर्टेंट है वो मैं बता दे रहा हूँ। सबसे पहले ये कि अगर मान लो आप री रजिस्ट्रेशन करने के लिए पेमेंट कर रहे हो और पेमेंट आपका बैंक अकाउंट से कट गया लेकिन री रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल नहीं हुआ, तो आप इमीडिएटली दोबारा पेमेंट मत कर देना, 72 आवर तक वेट करना, ऑटोमेटिकली पेमेंट सेटल हो जाता है और वहां पे सक्सेस शो करने लगता है। अगर 72 आवर के बाद भी अगर पेमेंट सक्सेस ना शो करे तब आप दोबारा पेमेंट कर देना। उस सूरत में दो बार आपने पेमेंट कर दिया तो एक पेमेंट आपका रिफंड हो जाएगा जिस अकाउंट से आपने पेमेंट किया होगा। आई मीन क्रेडिट कार्ड से किया होगा तो उसी क्रेडिट कार्ड के अकाउंट में जाएगा, अगर डेबिट कार्ड से किया होगा तो उसी बैंक अकाउंट में रिफंड हो जाएगा एक पेमेंट, ठीक है। और उसके बाद से लास्ट में ये बोला गया है कि अगर आप साइबर कैफे से अपना री रजिस्ट्रेशन करवा रहे हो तो आप इस चीज का ध्यान रखो कि जो साइबर कैफे में जो भी पर्सन सब्जेक्ट सिलेक्ट कर रहे हैं तो आप भी देख लो कि कौन सा सब्जेक्ट सिलेक्ट कर रहे हैं और आप पहले से उनको बताओ कि ये सब्जेक्ट उनको आपको सिलेक्ट करना है, क्योंकि साइबर कैफे वाले अगर अपने मन से अगर सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं तो फिर दिक्कत हो जाता है ना। बहुत बार स्टूडेंट को चूज करना होता है कोई और पेपर और सेलेक्ट कर देते हैं कोई और पेपर, फिर बाद में आपको दिक्कत होता है या सब्जेक्ट चेंज करने में आपका पैसा जाता है और फिर आपको परेशानी होती है। तो इसलिए साइबर कैफे से अगर आप करवा रहे हो तो देख लो कि पेमेंट सक्सेसफुली हुआ है या उन्होंने किया है या नहीं किया है, और प्रिंट आउट ले लो ताकि आपको पता चल जाए कि हाँ आपका री रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया है। क्योंकि इससे प्रीवियस सेशन में बहुत सारे स्टूडेंट का ऐसा कंप्लेन आया था कि उन्होंने साइबर कैफे से करवाया था और वो पर्सन ने पेमेंट ही नहीं किया था, ठीक है। तो ऐसे में वो इंतजार करने कि हमारा तो री रजिस्ट्रेशन हो गया है लेकिन साइबर कैफे ने धोखा दे दिया और पेमेंट किया ही नहीं। तो ऐसा बहुत सारा प्रॉब्लम होता है और रूरल एरिया में ज़्यादा ऐसा होता है। तो आप लोग अगर कभी भी साइबर कैफे से करवा रहे हो तो प्रिंट आउट जरूर लेना पेमेंट कंफर्मेशन का, ठीक है, ताकि आपको पता चल जाए कि आपका री रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया। तो ये सारा इंस्ट्रक्शन था, इसको फिर से अगर आप लोग चाहें तो पढ़ सकते हैं, अगर नहीं कुछ समझ में आया तो मुझसे पूछ लेना, ठीक है। अब ये सारा इंस्ट्रक्शन पढ़ लिया, उसके बाद से यहाँ पे ठीक करना I have read and understood the instruction given above, उसके बाद से प्रोसीड फॉर री रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करोगे तो आप लोग नेक्स्ट पेज पे चले जाओगे, यानी कि समर्थ पोर्टल पे, जहां पे आपको लॉगिन करके अब री रजिस्ट्रेशन का प्रोसीड्योर स्टार्ट करना होगा। तो इस पोर्टल पे आओगे, उसके बाद से अगर आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो फिर यहाँ पे डायरेक्ट आपको इनरोलमेंट नंबर, पासवर्ड पुट करना होगा, कैप्चा पुट करना होगा, लॉगिन करोगे तो फिर आप लॉगिन हो जाओगे, ठीक है। लेकिन अगर आपने इससे पहले कभी री रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, फर्स्ट टाइम री रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, तो पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा और उसके लिए न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना होगा। तो न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद से यहाँ पे आपको अपना रिस्पेक्टिव प्रोग्राम सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका प्रोग्राम है।
उसको सिलेक्ट कर लो। सिलेक्ट करने के बाद से आपका जो भी आई कार्ड में नेम है वो नेम यहाँ पे लिखना होगा, इनरोलमेंट नंबर लिखना होगा, उसके बाद से कैप्चा पुट करके उसके बाद से सबमिट पे क्लिक करना होगा। तो जल्दी जल्दी मैंने डिटेल फिलअप कर देता हूँ एक स्टूडेंट का। सभी डिटेल फिलअप करने के बाद से आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना होगा। सबमिट करने के बाद से यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर या ईमेल एड्रेस पुट करने के लिए बोला जाएगा, लेकिन यहाँ पे वही मोबाइल नंबर यूज करना जो आप यूज करते हो, क्योंकि पासवर्ड अगर आप भूल गए तो रीसेट करने के लिए जो ओटीपी जाएगा वो इसी मोबाइल नंबर पे जाएगा या इसी ईमेल एड्रेस पे जाएगा, और जो भी ऑफिशियल कम्युनिकेशन होगी वो इसी मोबाइल नंबर के थ्रू ही होगी। तो मेक श्योर वही आप मोबाइल नंबर यूज करें। तो मैं जल्दी से एक मोबाइल नंबर पुट कर लेता हूँ। मोबाइल नंबर पुट करने के बाद से आपके पास एक ओटीपी जाएगा, आपके मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस दोनों पे ही एक ओटीपी जाएगा। बस उस ओटीपी को पुट करोगे, यहाँ पे सबमिट करोगे तो फिर आपको पासवर्ड क्रिएट करने के लिए बोला जाएगा। पासवर्ड स्ट्रॉन्ग क्रिएट करना जिसमें कैपिटल लेटर भी हो, स्मॉल लेटर भी हो, नंबर भी हो और स्पेशल कैरेक्टर भी हो, ठीक है। पासवर्ड फिर कंफर्म पासवर्ड, उसके बाद से सबमिट करोगे तो आपका प्रोफाइल क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। आपका प्रोफाइल क्रिएट हो गया, यहाँ पे शो हो गया कि you can log in now. उसके बाद से आपको अपना यूजर नेम यानी कि इनरोलमेंट नंबर, पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया था और कैप्चा पुट करके लॉगिन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ जाएगा। उसके बाद से आपको री रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस स्टार्ट करना है। इस वीडियो में मैं आप लोग को बीएजी के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन करके दिखाऊंगा। इससे पहले जो प्रीवियस सेशन में यानी कि जनवरी 2021 सेशन में जब री रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ था तो उस वक्त मैंने Master Degree के जितने भी स्टूडेंट हैं उसके लिए बताया था कि किस तरीके से Master Degree के स्टूडेंट री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके अलावा जुलाई 2020 सेशन में जब री रजिस्ट्रेशन के ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ था तो उस वक्त मैंने BA BCom BSc के ओल्ड सिलेबस के स्टूडेंट के बारे में दिखाया था कि BA BCom BSc के ओल्ड सिलेबस के स्टूडेंट किस तरीके से री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो ये दोनों वीडियो का लिंक मैंने ऊपर कार्ड में दे दिया है, आप लोग वो वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। तो नॉर्मली सभी के लिए प्रोसीजर सेम रहता है, बस सब्जेक्ट सिलेक्शन के टाइम पे ही आप लोग को देखना पड़ता है। तो इस तरीके से जब आप लोग लॉग इन करोगे तो यहाँ पे आपका प्रोग्राम कोड शो करेगा। जिस तरीके से यहाँ पे बीएजी लिखा आ रहा है तो उसी तरीके से आपका प्रोग्राम कोड शो करेगा। उसके बाद से आपको डायरेक्ट क्लिक here के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद से यहाँ पे सारा आपका डिटेल आ जाएगा, आपका नेम, आपका एनरोलमेंट नंबर, आपका स्टडी सेंटर का कोड, ठीक है, आ, कौन सा आपने मेन सब्जेक्ट लिया, वो सारा चीज यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद से click here to select your courses, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करते हो तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आता है, ठीक है। अब देखो सेकंड ईयर का री रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो कुछ अलग इंटरफेस आता है, थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो थोड़ा सा अलग इंटरफेस आता है। क्या डिफरेंसेस है? सेकंड ईयर में ज्यादातर पेपर ऑलरेडी सिलेक्ट किए हुए रहते हैं, ठीक है, आपको कुछ पेपर ही सिलेक्ट करना होता है। और अगर आप थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो उसमें पूरा का पूरा पेपर ही सिलेक्ट करना होता है, आपको खुद से चूज करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से आओगे, आपका एनरोलमेंट नंबर, प्रोग्राम कोड सारा कुछ लिखा रहेगा। उसके बाद से यहाँ पे एक ऑप्शन दिया रहता है स्टडी मटेरियल टाइप सिलेक्शन, यानी कि आपको स्टडी मटेरियल किस फॉर्म में चाहिए, यानी प्रिंटेड फॉर्म में चाहिए या सॉफ्ट कॉपी में चाहिए, ठीक है। तो मैं जितने भी स्टूडेंट है सबको यही रिकमेंड करूंगा कि आप हार्ड कॉपी में ही लो। उसका वजह यह है कि अगर आप हार्ड कॉपी में भी लेते हो तब भी आपको सॉफ्ट कॉपी इसी तरीके से फ्री में ही मिलता है। ई ज्ञान कोष पे ऑलरेडी सभी बुक्स अवेलेबल हैं, इग्नू ई कंटेंट एप्लीकेशन पे भी सभी बुक्स अवेलेबल हैं। तो आप चाहे ऑनलाइन बुक्स को ऑप्ट करो या ना करो, आपको फ्री में बुक्स अवेलेबल होंगे ही होंगे, ठीक है। तो इससे अच्छा है कि आप लोग प्रिंटेड फॉर्म ही ले लो, क्योंकि अगर आप लोग सॉफ्ट कॉपी लेते हो तो पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिलता है, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है। तीन हज़ार का फीस है तो चार सौ पचास रुपये का डिस्काउंट मिलेगा।
एक्चुअली 15% डिस्काउंट देखकर स्टूडेंट डिजिटल मटेरियल ऑप्ट तो कर लेते हैं, लेकिन बाद में उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। इसलिए आप लोग मेरा रिकमेंडेशन के साथ चलोगे तो यही रहेगा कि आप लोग प्रिंटेड फॉर्म को ही ऑप्ट करना, ठीक है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है उसके बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि सब्जेक्ट सिलेक्शन। री रजिस्ट्रेशन करने के दौरान सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, सब्जेक्ट सही से सिलेक्ट करना है। Master Degree के स्टूडेंट के लिए कोई दिक्कत नहीं होता है, क्योंकि Master Degree में ज़्यादातर पेपर में तो कोई पेपर ही सिलेक्ट करने का आपको ऑप्शन नहीं दिया जाता है, सारा कुछ ऑलरेडी सिलेक्ट किया हुआ रहता है, बस आपको पेमेंट करना होता है। और कुछ कुछ प्रोग्राम में आपको दो या तीन पेपर सिलेक्ट करने होते हैं, बाकी सभी चीज ऑलरेडी सिलेक्ट किया हुआ रहता है। बैचलर डिग्री के जितने भी स्टूडेंट हैं, अगर सेकंड ईयर में री रजिस्ट्रेशन करते हैं तभी उनको बस स्किल इनहेंसमेंट का कोर्स सिलेक्ट करना होता है, बाकी सब कुछ सिलेक्ट करना किया हुआ रहता है। जो भी स्टूडेंट थर्ड ईयर के लिए री रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा दिक्कत होता है, क्योंकि उस, उनमें सभी पेपर को सिलेक्ट करना पड़ता है उनको, ठीक है। जैसे ये देखो, मैं थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन कर रहा हूँ, तो यहाँ पे स्किल इनहेंसमेंट कोर्स में तीन पेपर दिए गए हैं, तीनों में से एक आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो ऑलरेडी आप लोग को इन तीनों पेपर के बारे में पता कर लेना होगा कि कौन सा पेपर कैसा है, कौन सा ईजी है, उसके बाद से सिलेक्ट करना, क्योंकि बीएजी में या सीबीसीएस सिस्टम के जितने भी कोर्स हैं उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होता है। आप लोगों को बस इतना ध्यान रखना है कि जो भी प्रोजेक्ट वाला पेपर है वो नहीं लेना। अगर वो पेपर कंपलसरी नहीं है तो आपको वो पेपर लेना ही नहीं है। जैसे कि BA BCom बीएससी के ओल्ड सिलेबस के स्टूडेंट को एच ई जीरो वन नहीं लेना है, एम टी जीरो वन नहीं लेना है। मास्टर ऑफ इकोनॉमिक्स के जितने भी स्टूडेंट हैं उनको M E C P one zero one P ये जो प्रोजेक्ट का पेपर है ये नहीं लेना, क्योंकि ये कंपलसरी नहीं है। कुछ कुछ प्रोग्राम ऐसे हैं जहाँ पे प्रोजेक्ट का पेपर कंपलसरी होता है, जैसे बी टी एस के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका P T S four, P T S five ये सब कंपलसरी होता है, तो उनको लेना पड़ता है, उनको प्रोजेक्ट बनाना पड़ता है। लेकिन जो जो प्रोग्राम में प्रोजेक्ट कंपलसरी नहीं है उनको प्रोजेक्ट लेने की जरूरत नहीं है। आई मीन प्रोजेक्ट का पेपर जितना भी है उसको नहीं लेना है, नहीं तो फिर बहुत दिक्कत होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे स्किल इनहेंसमेंट कोर्स है तो उसमें से चेक कर लो, उसके बाद से सिलेक्ट करो, फिर उसके बाद से सिलेक्ट वन जेनेरिक इलेक्टिव। अब देखो जेनेरिक इलेक्टिव जो होता है वो थर्ड ईयर में जितने भी बीएजी के स्टूडेंट हैं उनको थर्ड ईयर में ही सिलेक्ट करना होता है। बीएजी, बीकॉम जी, BSCG के स्टूडेंट जितने भी हैं उनको थर्ड ईयर में एक जेनेरिक इलेक्टिव भी सिलेक्ट करना होता है, जो कि फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में सिलेक्ट नहीं करना होता है। तो इसको आप लोग ध्यान से देख लेना कि कौन सा आपको लेना है, ठीक है, उसमें से सिलेक्ट करना। उसके बाद से डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव, यानी कि जो आपने जैसे बीएजी अगर आपने लिया होगा तो दो आपको डिसिप्लिन सिलेक्ट करना पड़ता है। आ, किसी ने उर्दू हिस्ट्री सिलेक्ट कर लिया, किसी ने पोल साइंस इकोनॉमिक्स सिलेक्ट कर लिया, तो डिसिप्लिन हो गया, वो डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव उसको बोला जाएगा। तो उसमें से एक पेपर सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो वो मैंने सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद इनका जो दूसरा इलेक्टिव था वो उर्दू था, तो वो सिलेक्ट कर लिया। तो ये फिफ्थ सेमेस्टर का हो गया। उसके बाद से सिक्स सेमेस्टर में भी सेम उसी तरीका से एक डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव आपको सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। इन दोनों ऑप्शन में से जो आपको लगता है कि आप अच्छे से कर पाओगे उसको सिलेक्ट कर लो। उसके बाद से एक स्किल इन्हेंसमेंट कोर्स सिलेक्ट करना होगा, ठीक है, उसको सिलेक्ट कर लो। उसके बाद से एक जेनेरिक इलेक्टिव, ठीक है, ये थर्ड ईयर में ही सिर्फ फिफ्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर में जेनेरिक इलेक्टिव सब्जेक्ट सिलेक्ट करना होता है। आई मीन इसमें आप लोग को ऑप्शन दिया जाता है। जेनेरिक इलेक्टिव मतलब ये हुआ जैसे प्रीवियस जब ओल्ड सिलेबस था तो BA BCom BSc के स्टूडेंट को अलग अलग पेपर लेने का आज़ादी दिया जाता था। उसी तरीके से इसमें भी जो जेनेरिक इलेक्टिव है उसमें अलग अलग पेपर आप ले सकते हो। आई I mean mean, अगर आपका फ़र्स्ट ईयर में जो जो मेन पेपर था उसको छोड़ के जो अलग पेपर है उसको सिलेक्ट करने का ऑप्शन दिया जाता है। जैसे मान लो अगर किसी ने फ़र्स्ट ईयर में इकोनॉमिक्स और हिस्ट्री लिया है तो इकोनॉमिक्स और हिस्ट्री को छोड़ के बाकी जितने पेपर है उसमें से आप लोग को सिलेक्ट करने का मौका दिया जाता है। जैसे ये स्टूडेंट का फ़र्स्ट ईयर में जो दो मेन पेपर था वो हिस्ट्री था और उर्दू था, तो उसके अलावा जितने भी पेपर है उसको यहाँ पे ऑप्शन में दिया गया, जैसे इंग्लिश है, इकोनॉमिक्स है, साइकोलॉजी है, ठीक है। तो उसमें से जो भी आपको सही लगता है कि आप कर पाओगे तो उसको आप लोग सिलेक्ट कर लो। सबको सिलेक्ट करने के बाद से सबमिट के ऊपर क्लिक करना होगा। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद से आपने जो जो पेपर सिलेक्ट किया है उसका पूरा लिस्ट यहाँ पे आ जाएगा। सभी सब्जेक्ट का लिस्ट आ जाता है तो उसको ध्यान से आप लोग देख लो कि सभी सब्जेक्ट सही से सिलेक्ट किए हो या नहीं किए हो, कुछ चेंज करने की जरूरत है या नहीं है। अगर कुछ चेंज करने की जरूरत होगी तो यहाँ पे आप लोग अपडेट कोर्स सिलेक्शन इसके ऊपर क्लिक करोगे, फिर जो भी पेपर को आपको चेंज करना है वो चेंज कर सकते हो। पेमेंट करने के बाद कोई भी चेंजेस नहीं होगा। पेमेंट करने से पहले जो भी पेपर को आप लोग को चेंज करना है वो चेंज कर सकते हो, उसमें कोई भी लिमिटेशन नहीं है, ठीक है। तो एक मतलब सही से देख लेना, अगर सब कुछ सही है तो उसके बाद से हम लोग पेमेंट के प्रोसीजर के ऊपर आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे मैं एक और बात बता दूं कि जो फीस है उसमें रजिस्ट्रेशन फी इंक्लूड किया हुआ रहता है। आई मीन जो बीएजी के स्टूडेंट हैं उनका जो फीस है वो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड है, लेकिन यहाँ पे दो सौ रुपया जो प्रोसेसिंग फी है उसको ऐड करके यहाँ पे लिखा रहता है, यानी कि ट्वेंटी नाइन हंड्रेड, ठीक है। तो इससे कोई टेंशन की बात नहीं है कि फीस इंक्रीज नहीं हो गया है, वो जस्ट उसमें इंक्लूड करके लिखा हुआ है। जब आप लोग नॉर्मल फ्रेश एडमिशन लेते हो तो वहाँ पे रजिस्ट्रेशन फी या प्रोसेसिंग फी यहाँ पे अलग से लिखा रहता है दो सौ रुपया और नॉर्मल फी सत्ताईस सौ रुपया लिखा रहता है, लेकिन रजिस्ट्रेशन फी में दोनों को ऐड कर दिया गया, ठीक है। तो उससे कोई टेंशन की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे देख लो कि ट्वेंटी नाइन हंड्रेड रुपीज आपको पे करना होगा, बाकी अदर अदर प्रोग्राम के लिए अलग अलग फीस है। उसके बाद से पेमेंट गेटवे वन और पेमेंट गेटवे टू, इसमें से जो भी सिलेक्ट करना है उसको सिलेक्ट करो। हम पेमेंट गेटवे वन के ऊपर क्लिक करते हैं। उसके बाद से पेमेंट पेज पे आ जाते हो। यहाँ पे आपको डिफरेंट मोड ऑफ पेमेंट का ऑप्शन दिया गया है, जिससे मर्जी वहां से आप पेमेंट कर सकते हो। सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे ईएमआई का ऑप्शन दिया गया है और इस बार ईएमआई में बहुत सारे बैंक के ऑप्शन दिए गए हैं। प्रीवियस सेशन में जब ईएमआई का ऑप्शन दिया गया था तब सिर्फ एचडीएफसी बैंक और बैंक ऑफ बड़ौदा का ही ऑप्शन दिया गया था, लेकिन इस बार ICICI bank, State Bank, Axis bank, RBL bank, Citi bank, इन सब का ऑप्शन दिया गया। तो अगर आप लोग चाहो तो ईएमआई से भी पेमेंट कर सकते हो। अगर मान लो जितने भी Master Degree के स्टूडेंट है, अगर उनका सात हजार, आठ हजार, दस हजार अगर ऐसा पेमेंट लग रहा है तो वो लोग चाहें तो ईएमआई से भी पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें से जो भी कार्ड सेलेक्ट करना होगा आप सिलेक्ट कर सकते हो, उसके बाद से पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड का तो ऑप्शन दिया गया है, नेट बैंकिंग का भी ऑप्शन दिया गया है, यूपीआई का भी ऑप्शन दिया गया है, तो जिससे मर्जी उससे आप लोग पेमेंट कर सकते हो। और जब पेमेंट कर दोगे तो फिर उसके बाद से आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। जब पेमेंट कर दोगे तो कैसे पता चलेगा कि आपका री रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हुआ है या नहीं हुआ है, तो उसके लिए आपको फिर से अपने पोर्टल पे लॉगिन करना होगा। उसके बाद से रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना होगा और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा री रजिस्ट्रेशन हिस्ट्री, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे अगर स्टेटस सबमिटेड शो करेगा दैट मीन्स कि आपका री रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। यहाँ से प्रिंट आउट आप लोग ले सकते हो। अगर यहाँ पे जैसे मैंने पेमेंट नहीं किया था तो यहाँ पे न्यू एप्लीकेशन शो कर रहा है या व्यू शो कर रहा है। अगर पेमेंट सक्सेसफुली हो गया होता तो यहाँ पे सबमिटेड शो करता और यहाँ पे प्रिंट का भी ऑप्शन शो करता है। तो इस तरीके से आप लोग को भी अपना री रजिस्ट्रेशन करना है। एक और बात मैं आप लोग को बता दूं कि बहुत बार पेमेंट कट जाता है लेकिन फिर भी यहाँ पे आप लोग का स्टेटस सबमिटेड शो नहीं करता है, तो आप लोग को इमीडिएटली दोबारा पेमेंट नहीं करना है, 72 आवर तक वेट कर लेना, उसके बाद से पेमेंट करना है। और दूसरी बात ये कि जब आप लोग री रजिस्ट्रेशन कर लेते हो तो आप लोग का जो रजिस्ट्रेशन पेज है वहां पे ये सभी सब्जेक्ट इतना जल्दी अपडेट नहीं होता है। जब री रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसेस खत्म हो जाता है, जैसे अभी लास्ट डेट है 15 जून, वो तो फर्दर एक्सटेंड होगा, तो जब भी लास्ट डेट होगा, जब री रजिस्ट्रेशन पूरा सभी स्टूडेंट का कंप्लीट हो जाता है, उसके दो मंथ बाद, कम से कम दो मंथ बाद आपका Re-Registration Portal पे ये सभी सब्जेक्ट जो आपने अभी सिलेक्ट किया, जिसका री रजिस्ट्रेशन किया, वो सभी डिटेल वहां पे अपडेट होता है। तो ये मत सोचना कि अभी हमने किया और अभी इंस्टेंटली अपडेट हो जाएगा, उसमें टाइम लगता है। सो इस तरीके से आप लोग भी अपना अपना री रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। मुझे पता है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया क्योंकि एक एक चीज बताना था और मैं नहीं चाहता कि आप लोग किसी और के ऊपर डिपेंड रहो री रजिस्ट्रेशन करने के लिए, आप लोग खुद से भी कर सकते हो, इसलिए मैंने एक एक पॉइंट को अच्छे से समझाया जिसमें थोड़ा सा टाइम लग गया और वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया। खैर, इसके अलावा अगर आप लोग को कोई डाउट फेस हो तो आप लोग मुझे कभी भी कॉन्टैक्ट करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हो, चाहे Master Degree के स्टूडेंट हो, बैचलर डिग्री के स्टूडेंट हो, न्यू सिलेबस के स्टूडेंट हो या ओल्ड सिलेबस के स्टूडेंट हो, सभी के ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि री रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं। सभी चीज का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप लोग को, वीडियो के एंड में मिल जाएगा और ऊपर कार्ड में भी मैं वीडियो का लिंक दे दूंगा, जिससे आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो यही सब था इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मैं अवेलेबल हूँ, Instagram, टेलीग्राम, Twitter, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। और अगर आप लोग AH Helpline चैनल पे पहली बार आए हो तो मेक श्योर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इग्नू के रिलेटेड हर एक एक ट्रस्टेड और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आप लोग को यहीं पे देखने को मिलेगी। और इग्नू के स्टूडेंट हो, AH Helpline चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर क्या किया, तो पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो thank you so much for watching this video, have an awesome day, thank you so much.